Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट, आज business statistics का हम सबसे पहले फर्स्ट यूनिट स्टार्ट करने जा रहे हैं और यूनिट का नाम है मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी। क्योंकि business statistics में आगे आप डिस्पर्जन करते हैं या फिर कर्टेसिस स्क्यूनेस करते हैं, तो उन सब के लिए आपको सबसे पहले मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी आपको आना चाहिए। तो मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी का जो सबसे पहला टॉपिक आज की क्लासेस में हम कवर करने जा रहे हैं वो टॉपिक का नाम है मीन। तो सबसे पहले बच्चे आइए समझते हैं कि मीन का मतलब क्या है। arithmetic mean भी कहते हैं और इसको हम एवरेज भी कहते हैं, हिंदी में इसको हम माध्य या फिर औसत कहते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन किस तरीके का पेपर में आएगा, उसको किस तरीके से हमें अटेम्प्ट करना है, कैसे करना है, मेथड क्या लगाना है, फॉर्मूला क्या लगाना है, ये सब बाद का सवाल है। पहला क्वेश्चन आपके माइंड में यही आया कि सर मीन क्या होता है, मीन्स एवरेज क्या होता है, दोनों एक ही बात है, और किस यूज में हमारे आता है। दो बातें पहले आप समझ लीजिए, उसके बाद जब आप इस चैप्टर को करेंगे तो आप कंफर्टेबल रहेंगे। तो बच्चे सबसे पहले एवरेज होता क्या है, जैसे एक, एक एग्जांपल लेते हैं। देखिए, कोई भी एक इंडिविजुअल डेटा को एक्सप्रेस करना, बताना और एक एक इंडिविजुअल डेटा को ऑब्जर्व करना, दोनों ही आसान होता है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपसे ये कहता हूं कि मेरा वेट 65 केजी है, तो मेरे लिए बहुत बताना बहुत आसान हो गया, और आपके लिए इसको ऑब्जर्व करना, समझना आपके लिए बड़ा इजी हो गया कि हाँ सर का वेट 65 केजी है। या फिर मैं आपसे कहूं कि मेरी एज 29 इयर्स है, तो आपके लिए समझना बड़ा आसान हो गया कि हाँ सर की एज 29 इयर्स है और आप भी अपनी, आपके लिए इजी हो गया। यहाँ तक तो चीज़ें ठीक है, लेकिन एक इंडिविजुअल डेटा को एक्सप्रेस करने में या एक इंडिविजुअल डेटा को ऑब्जर्व करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। लेकिन जब बात करें हमें किसी ग्रुप को एक्सप्रेस करना है, किसी ग्रुप से रिलेटेड डेटा को हमें बताना है, तो वहां पर उस ग्रुप से रिलेटेड डेटा को हम किस तरीके से बताएंगे? तो वहां पर एक ग्रुप में हो सकता है कि 100 ऑब्जर्वेशन हो, 500 ऑब्जर्वेशन हो, 1 लाख ऑब्जर्वेशन हो, 1 CR ऑब्जर्वेशन हो, तो इतने बड़े ग्रुप को रिप्रेजेंट हम किस तरीके से करेंगे और उसको आप ऑब्जर्व कैसे करोगे? एग्जाम्पल के लिए जिस एरिया में आप रहते हैं वहां पे तो हो सकता है कि भैया 5000 लोग रह रहे हैं आपके एरिया में, और 5000 लोगों की अगर मैं इनकम आपसे पूछता हूं कि भैया आप जिस क्षेत्र में रहते हैं वहां के लोगों की आय का स्तर क्या है, तो 5000 लोगों के बारे में आप सबके बारे में मुझे बताओगे तो कितना टाइम आपका वेस्ट होगा, सुनने में मेरे को कितना टाइम मुझे लगेगा, और फिर भी मैं कोई कंक्लूजन पे नहीं जा पाऊंगा। तो अब समस्या हमारे सामने ये आ चुकी है कि हम किसी ग्रुप को किस तरीके से एक्सप्रेस करें। एग्जाम्पल के लिए मैं आपके ही क्लासेस को इस समय पढ़ा रहा हूं, और मैं आपकी क्लासेस को इस समय टीच कर रहा हूं और मैं टीच कर करके बाहर जाता हूं और बाहर मुझसे कोई कहता है कि सर आप कितने यंग बच्चे को आप टीच कर रहे हैं, तो मेरे क्लासेस में इस समय मान के चलिए कि 500 स्टूडेंट्स हैं। तो कोई मुझसे पूछता है सर आप किस एज के बच्चे को पढ़ा के आ रहे हैं, तो मैं 500 बच्चों के बारे में बताऊंगा कि भैया एक की एज 20 साल है, एक की एज 21 साल है, एक की एज 19 साल है, एक की एज 20 साल 2 महीने, एक की एज 21 साल 3 महीने, एक की एज 18 साल है, एक की एज 19 ईयर्स है, एक 19 एंड हाफ है, 20 एंड हाफ है, 21 है, 22 एंड हाफ है, 23 एंड हाफ। 500 के बारे में बताना, उसके लिए सुनना, वो मैं बोलता रहूँगा और चला भी जाएगा, उसको लग गया है मैंने पूछ के गलती कर दी। तो आप देखिए ना, एक प्रॉब्लम आ गई ना कि ग्रुप को किस तरीके से एक्सप्रेस किया जाए। तो यहाँ पर मेरे लिए एक तरीका है कि 500 स्टूडेंट्स जो आप लोग हैं, आप सबके इंडिविजुअल एज मैं पूछ पूछ करके नोट कर लूं। अब ये जरूरी नहीं कि आप सब इक्वल एज के हैं, और बेसिकली आप डिफरेंट डिफरेंट एजेस के होंगे, और ये भी हो सकता है कुछ लोग जो हैं सेम एज के भी हों। तो मैंने उन सबके, आप सबके एज को नोट डाउन कर लिया, ये डेटा मैंने कलेक्ट करा और मैंने इस डेटा को सम कर दिया। तो ये 500 स्टूडेंट का जो डेटा मैंने सम करा है तो टोटल एज आ गया, डिवाइडेड बाय मैंने 500 कर दिया। तो जो मेरा रिजल्ट आया, फॉर एग्जांपल मान लीजिए 21 ईयर आया, 21 साल आया, तो एवरेज एज है ये। 21 साल का मतलब ये हो गया कि डेटा को कलेक्ट करना और कलेक्ट करके सब में इक्वल इक्वल शेयर करेंगे तो ईच के शेयरिंग में कितना आएगा। फॉर एग्जाम्पल एक एग्जाम्पल लेते हैं कि मान लीजिए कि आपके फैमिली में एक मेहमान आए थे, गेस्ट आए थे, एक बच्चे को 10 रुपये दे गए, एक को 20 रुपये दिया और एक को 30 रुपये दिया, तो 10 20 30 ये रुपये दे करके वो चले जाते हैं। और फिर देखते हैं आप अपने घर में उन बच्चे आपस में लड़ रहे हैं, किसी पे कम है किसी पे ज़्यादा है, तो आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं कि आप उनसे वो पैसे ले लेते हैं, 10 20 30 मतलब 60 रुपये कलेक्ट करा, 3 बच्चे हैं तो 3 से डिवाइड कर दिया, 20 रुपीज़ ईच आए, तीनों में 20-20 रुपये बांट दिए, ईच की शेयरिंग में 20 रुपीज़ आया, ये आपने इसको बराबर बांट दिया। तो एवरेज के अंदर भी क्या करते हैं हम, डेटा जिस ग्रुप को हमें रिप्रेजेंट करना होता है उस ग्रुप से हम डेटा कलेक्ट करते हैं और डेटा को कलेक्ट करने के बाद, सम करने के बाद, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, जितने लोगों से डेटा हम कलेक्ट करते हैं उससे हम डिवाइड कर देते हैं। तो वो डेटा क्या होता है, इक्वल इक्वल शेयर हो जाता है, ईच की शेयरिंग में आ जाएगा। बट एक्चुअली वो इक्वल इक्वल शेयर होता नहीं है, ये एक एस्टिमेशन होता है कि भैया सब में बराबर बांटेंगे तो सबके हिस्से में कितना कितना आएगा। अब आप लोगों की एज में कोई 22 साल ही बैठा हो, कोई 23 साल ही बैठा है, कोई 19 साल, कोई 20 साल ही बैठा है और एवरेज 21 आया, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप सबके सब 21 के हो जाएंगे, ऐसा नहीं है। जो जो इस एज का वो इसी एज का ही रहेगा, लेकिन एक आइडिया लग जाएगा इस ग्रुप के बारे में कि अगर मैंने ऐड करा, divided by number of students कर दिए और मेरे पास 21 साल आया, तो मैं सामने वाले को बता सकता हूं कि भाई कितने यंग बच्चे को पढ़ा के आ रहे हैं। बोलूँगा भाई मैं जिस क्लास को पढ़ा के आ रहा हूं उसकी एवरेज एज 21 साल है, तो वो समझ पाएगा कि भैया बच्चे कितने यंग है। अब आप बोलोगे नहीं सर ये तो गलत है सर, मैं तो अभी मैं तो ट्वेंटी एंड हाफ ईयर्स का हूँ, आप उसको मेरे इक्कीस इक्कीस क्यों बता रहे हो? अरे सर उसको कोई लैब में ले जाकर के एक्सपेरिमेंट नहीं करना आपके साथ में। वो एक सोच में पड़ा था कि मैं पाँच साल तक के बच्चे पढ़ा रहा हूँ, दस साल तक के बच्चे पढ़ा रहा हूँ, कितने बड़े बच्चे पढ़ा रहा हूँ, उसको एक आइडिया ही लेना था। तो वो आइडिया के लिए डेटा इनफ है कि भैया ऑन एन एवरेज इक्कीस साल एवरेज एज है। तो आप, मुझे उम्मीद है कि आप इस चीज़ को समझ पा रहे होंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एवरेज क्यों लेते हैं या मीन क्यों कैलकुलेट करते हैं, एक ग्रुप को हम इजीली एक्सप्रेस कर पाएं। इसके यूजेस का है, एक एग्जांपल लेता हूं दो बड़े ग्रुप्स को कंपेयर करने में। एग्जांपल के लिए जापान की एवरेज एज 85 ईयर्स है और इंडिया की एवरेज एज 65 ईयर्स है। अच्छा, तो इंडिया के लोग जो हैं उतने लंबे जो है सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। जापान में पिचासी साल तक ऑन एन एवरेज बंदा जीता ही जीता है। तो देखो एक इंडिया कितने बड़ी पॉपुलेशन वाली कंट्री है, जापान कितने बड़ी पॉपुलेशन वाली कंट्री है, बट आपने कितने ईजिली आपने दो कंट्री को बस चंद सेकंड के अंदर ही आप कंपेयर कर पाए बिकॉज ऑफ एवरेज। ये तो एक एक डेटा को लेकर अगर आप बैठते तो फिर ये चीजें आप किसी कंक्लूजन पर भी आपको लेकर नहीं जाता। तो इसका यूज यहां होता है कि आप दो ग्रुप को आपस में कंपेयर भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपको कोई शोरूम स्टार्ट करना है और आपके ब्रांड की स्टार्टिंग फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज से होता है और आप उस एरिया में शोरूम स्टार्ट करने जा रहे हो जिस एरिया से रिलेटेड आप अवेयर नहीं हो। यूएसए कोई कंपनी है इंडिया में, आ, दिल्ली में शोरूम लगाना चाहती है, पंद्रह हजार से उसकी स्टार्टिंग है, ब्रांडेड है, तो जाहिर सी बात है करोड़ों रुपए का जो इन्वेस्ट करने से पहले एक सर्वे करवा लेंगे भाई जिस एरिया में मैं अपना शोरूम स्टार्ट कर रहा हूं उस एरिया में लोगों की जो इनकम है वो क्या है। तो वहां पे इनकम का क्या होगा, इनकम का वहां पर सम हो जाएगा। स्टैटिकल डिपार्टमेंट को देगी ये काम, वो इनकम का उस एरिया में सम करेगी, डिवाइडेड बाय जो पर्सन जो अर्न कर रहे हैं डिवाइड करेगी, और वहां की इनकम आई फोर्टीन थाउजेंड। तो बोलेगा सर यहाँ की एवरेज इनकम तो फोर्टीन थाउजेंड है, वो फिफ्टीन थाउजेंड से ब्रांड स्टार्ट हो रहा है तो शोरूम वहां पे स्टार्ट नहीं करेगा, उसका इतना बड़ा लॉस बच गया। आप कहोगे सर जरूरी थोड़ी कि सबकी चौदह ही हो, अरे किसी की पंद्रह सोलह भी हो जाए तो उससे क्या शोरूम स्टार्ट हो जाएगा? या एवरेज थोड़ा सा कम ज्यादा भी हो जाए तो डिसीजन पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता, क्योंकि एवरेज सिर्फ और सिर्फ एक एस्टिमेशन होता है, एक आइडिया लेने के लिए होता है। तो आपको समझ में आ गया कि एवरेज बेसिकली क्या है और किस यूज में आता है। अब एवरेज कैसे कैलकुलेट होता है ये भी आप समझ चुके हैं। डेटा को कलेक्ट करना है, मतलब डेटा का सम करना है, और जितने लोगों से डेटा का सम करा उन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, उसे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कहते हैं, उसे डिवाइड करना है, और आपका क्या आ जाएगा, मीन आपका आ जाएगा। क्लियर है बच्चे? हाँ जी। अब देखिएगा यहां पर क्या है, टाइप वन में इंडिविजुअल, आपको सबसे पहले ये मीनिंग क्लियर हुआ, arithmetic mean क्या होता है, ये चीज क्लियर है बच्चे। अब दूसरा है कि टाइप वन है और ये आपको समझना है कि individual series क्या होता है। बच्चे देखो आपके पास में ये सीरीज क्या होता है, जैसे कि होता है ना कि आप आ, देखते हैं कि एक होता है कि फूड का होना और एक होता है फूड को किस तरीके से सर्व करा गया है, किस प्लेट में सर्व किया गया है।
दोनों चीजें अलग अलग हो जाती है। तो डेटा तो एक अलग फूड है और सीरीज लाइक प्लेट है कि उसमें कैसे सर्व किया गया है। तो individual series क्या होता है? individual series आपका बेसिकली एक ऐसा सीरीज होता है जो इंडिविजुअल इंडिविजुअल डेटा को एक्सप्रेस कर रहा होता है। फॉर एग्जाम्पल, आप अपने टेंथ ट्वेल्थ में स्कूल में जब थे या रेगुलर कॉलेजेस में भी आप हो, तो आपके क्लास में आपके सबका इंडिविजुअल नाम और रोल नंबर आपका रजिस्टर मेंटेन होगा, जो आपके क्लास टीचर है वो मेंटेन करके चल रहे हैं आपका रिकॉर्ड। तो लेकिन सबका नाम प्रदीप है, तपन है, ये सारे जो नाम है वो सबका लिख रहे हैं, तो वो इंडिविजुअल डेटा रिकॉर्ड कर रहे हैं ना, इंडिविजुअल इंडिविजुअल सबका डेटा रिकॉर्ड कर रहे हैं। ऐसे तो नहीं कर रहे ना पांच बच्चे हैं, छह बच्चे, सात बच्चे, आठ स्टूडेंट, नहीं, हर किसी का अलग इंडिविजुअल डेटा कलेक्ट हो रहा है। इसको हम बोलते हैं individual series. आपकी जो मार्कशीट होती है ना बेटा, individual series में होती है। ऐसा थोड़ी होता है कि पांच सब्जेक्ट में इतने मार्क्स आए, नहीं, आपके होता है business statistics में इतने आए, इस सब्जेक्ट में इतने आए, इस सब्जेक्ट में इतने आए, तो सबका इंडिविजुअल लेवल पे डेटा होता है। तो इसको हम बोलते हैं individual series, जहां पर इंडिविजुअल लेवल पे डेटा आपका सर्व होता है। अब आप आ, किस तरीके से आप निकालेंगे, अब मैं फॉर्मूले पे आऊंगा बाद में, फिलहाल आप जो है क्वेश्चन देखें कि आपके पास में the following figures given the marks of the ten student in a class test marks obtained this. तो जो डेटा होता है ना बेटा, डेटा ऑलवेज आपको क्या करना है, डेटा को देखिए जो डेटा है ना, डेटा आपको ऑलवेज जो डेटा आप लिखेंगे वो एक्स कॉलम में लिखेंगे, ठीक है, और एक्स कॉलम में कुछ इस तरीके से लिखेंगे। एक्स डेटा रिप्रेजेंट कौन करेगा, एक्स। तो डेटा क्या हमारे पास में, यहां पर मार्क्स है, तो बेसिकली इसको हम एक्स बोलेंगे। अब एक्स में क्या है हमारे पास में डेटा, मार्क्स ऑब्टेन्ड 12, 8, 17, 13, 15, 9, 18, 11, 6, 1। क्लियर है बच्चे? डेटा को हमने क्या करा, एक्स कॉलम में रखा। अब यहाँ पे डेटा ये जो 12 मार्क्स है कितने स्टूडेंट के हैं, आगे कुछ भी नहीं दिया हुआ नंबर्स, तो इसको हम individual series कहते हैं। यहाँ पर एन हमारे पास में लाइक 1, ये 2, दो स्टूडेंट नहीं है, ये सेकंड स्टूडेंट का डेटा है, ये थर्ड स्टूडेंट का डेटा है, ये फोर्थ स्टूडेंट का डेटा है, ये फिफ्थ का है, ये सिक्स का है। क्लियर है बच्चे? ये आपका 7 का है, ये आपका 8 का है, ये 9 का और ये 10 स्टूडेंट का डेटा है। अब आपको क्या करना है, आपको डेटा एवरेज मार्क्स चाहिए तो आपको इस डेटा का सम करना है, और डेटा का आप सम करते हैं 12 plus 8 plus 17 plus 13।
Plus fifteen plus nine plus eighteen plus eleven plus six plus one. Eighteen eleven six one. Sum कितना है बच्चे? सम को है ना इसमें, सम को तो ऐसे लिखते हैं, लेकिन इसको रिप्रेजेंट करने के लिए एक सिंबल भी है, ये इसका मतलब होता है सम, समीशन कहते हैं इसको हम। तो समीशन कौन सा कॉलम हुआ है? एक्स कॉलम हुआ है। तो जिस कॉलम का समीशन करा उसका नाम लिखा जाता है, और ये कितना है मेरे पास में 110 आया। क्लियर है? अब जो मीन है ना, मीन मैं कैसे निकालूंगा? मीन का जो सिंबल है, मीन को तो हम ऐसे लिखते हैं, लेकिन इसका भी अपना एक सिंबल है X bar. X bar, X मतलब डेटा, बार मतलब कि रिपीट, मतलब सबको इतना इतना शेयर हो रहा है। तो बेसिकली एक्स बार हम कैसे निकालेंगे? Summation of X, X data का सम करा divided by number of observation, and X bar equals to summation of X मेरे पास में 110 है and divided by number of observation मेरे पास में 10 है। तो यहाँ सॉल्व करा हमने एक्स बार इक्वल्स टू 11। तो यहाँ पर मेरा मीन कितना है बच्चे? 11 मेरा मीन आया। इसी को हम क्या बोलते हैं? direct method बोलते हैं। अभी एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन कैसे होते हैं सब बताऊंगा मैं आपको, जब ये यूनिट फिनिश करूंगा तो लास्ट में मैं पिछले 4 साल के क्वेश्चन साथ के साथ डिस्कस करूंगा। इस बार ऐसा नहीं करेंगे कि भाई पहले पूरा कोर्स खत्म हो जाए फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो फिर जब कोर्स खत्म हो जाएगा तो फिर मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी आपको याद ही नहीं आएगा, यार ये, ये पढ़ा था तो कुछ ऐसा ऐसा था। साथ साथ अगर हम 3 साल के क्वेश्चन उठा लेंगे इस टॉपिक से रिलेटेड तो साथ साथ हमारा 10 ईयर पूरा कवर हो जाएगा और अलग से फिर टाइम देने की हमें नीड भी नहीं रहेगी। हाँ जी, तो यह हमारे पास में क्या गया? एक्स बार। इस मेथड को हम क्या बोलते हैं? direct method बोलते हैं, इसलिए टाइप 1 चल रहा है हमारा। टाइप 1 में मैं सिर्फ individual series में सब डेटा पे काम करूंगा, ठीक है, और पार्ट उसमें अगर मेथड चेंज होगा तो पार्ट भी चेंज हो जाएगा। तो पार्ट ए direct method है ये। क्लियर है बच्चे, ये समझ पाए आप? अब देखिएगा सिमिलर क्वेश्चन है, पार्ट बी शॉर्टकट मेथड क्या होता है, तो आइए उसको समझते हैं कि भैया शॉर्टकट मेथड क्या है। देखिए बच्चे, शॉर्टकट मेथड देखें तो आपके पास पहले डेटा जो है वो है एक्स, जो मार्क्स है यही डेटा है जिसको आप क्या बोलेंगे एक्स, और एक्स आपके पास में 12, 8, 17, 13, 15, Nine eighteen eleven six eighteen eleven six one. Clear है बच्चे? अब यहाँ पर हमारे पास में क्या आया, ये डेटा है। अभी पहले क्वेश्चन नोट करते हैं। और number of observation, number of observation मतलब कि ये जो डेटा है कितने लोगों का है, तो जब मेंशन नहीं है तो आप इसको आप नंबरिंग दे दीजिए, ये individual series आपको इसको कंसीडर करना है। क्लियर है बच्चे? तो ये मेरे पास है वन, ये सेकंड डेटा है, ये थर्ड डेटा है, ये फोर्थ डेटा है, ये फोर्थ डेटा है, ये फिफ्थ डेटा है, ये सिक्स है, ये सेवन है, ये एट है, ये नाइन है और ये हमारे पास में टेन। क्लियर है बच्चे, समझ पाए? और इसके बाद अगर आप देखते हैं, देख लीजिए पहले, आपको दिख नहीं रहा होगा, ये दस लोगों का डेटा है। शॉर्टकट मेथड क्या होता है? तो शॉर्टकट मेथड जैसा नाम से भी क्लियर है शॉर्टकट, तो आपको लग रहा होगा कि क्विक आंसर आ जाएगा इसमें। ऐसा नहीं है कि शॉर्टकट मेथड में क्विक आंसर आ जाएगा, शॉर्ट तरीके से आंसर आ जाएगा, ऐसा नहीं है। शॉर्टकट मेथड इसलिए कहा गया है इसको क्योंकि जो कई बार बड़े-बड़े जो डेटा होते हैं ना, लाइक 1256 ऐसे बड़े-बड़े डेटा होते हैं, तो यहाँ पर कई बार सम करने में प्रॉब्लम फेस करते हैं। तो बड़े-बड़े डेटा को आप क्या कर सकते हो, आप छोटे-छोटे डेटा में आप उसको, उस डेटा को आप छोटा डेटा कर सकते हो, जिसमें कि आपको एडिशन में या मल्टीप्लाई में, आगे मल्टीप्लाई भी होगा, जिससे कि आपको एडिशन में, मल्टीप्लाई में, इन सब चीज़ों में आगे आपको चल करके प्रॉब्लम ना हो। डेटा को छोटा कर लीजिए, उसको ऐड करना, सब्ट्रैक्ट करना, मल्टीप्लाई करना हमारे लिए ईजी रहता है। तो डेटा को छोटा करके काम करना ही हमारा क्या होता है, शॉर्टकट मेथड होता है। अब आपके मन में एक सवाल होगा, सर आप अपने जो डेटा है सो वो डेटा तो वही है, उसको आप कैसे अपनी मर्जी से छोटा कर सकते हैं? एक एग्जाम्पल से कंसेप्ट को समझते हैं पहले, फिर मैं इस पर आऊँगा वापस लौट करके। देखिएगा, शॉर्टकट मेथड का मैं कंसेप्ट बता रहा हूँ बच्चे। मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ध्यान से, ध्यान से सुनने की कोशिश कीजिए, समझने की कोशिश कीजिए। मान लो मेरे पास में आठ है, बारह है, दस है, तीन डेटा है। इसका एक पे आठ रुपये है, एक पे बारह रुपये है और एक पे दस रुपये, तीन डेटा है। मैं एक काम करता हूँ, इसका एवरेज निकालता हूँ, तो इसका सम करूंगा जो कि मेरे पास में बीस और दस तीस आएगा, और डिवाइडेड बाय मैं थ्री कर देता हूँ, तो मेरा एवरेज आ गया टेन। ये मेरा एवरेज आ गया, या फिर आप इसको आप मीन बोल दीजिए। अब मैं एक काम कर रहा हूँ कि मैं अपने डेटा में तीन तीन सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ। ये मेरा ओरिजिनल डेटा है, मैं लिख देता हूँ इस चीज़ को, ये मेरा ओरिजिनल डेटा है।
और ये मेरा न्यू डेटा है, क्योंकि मैं इसमें कुछ चेंज कर रहा हूं, या चेंज डाटा बोलता हूं मैं, है ना, ये ज़्यादा आपको कंफर्टेबल लगेगा, चेंज डाटा। तो मैं सब में क्या कर रहा हूं, तीन तीन सब्ट्रैक्ट कर रहा हूं। जब तीन तीन सब में मैं सब्ट्रैक्ट कर रहा हूं तो एक्चुअल में मेरे पास में क्या रहेगा, ये मेरे पास में पाँच बचेगा, यहाँ पर मेरे पास में नाइन बचेगा और यहाँ पर मेरे पास में सेवन बचेगा। तो जो चेंज डेटा का मेरे पास में चेंज डेटा ये है, चेंज डेटा। तो एक्चुअल में जो मेरे पास में मीन आएगा वो मीन मेरे पास में क्या आएगा, आप इस चेंज डेटा का, तो सोलह और पाँच इक्कीस, और तीन से डिवाइड करेंगे तो मेरा मीन कितना है, सेवन मेरा मीन आया। तो मेरा मीन जो है न्यू मीन आया ना, न्यू डेटा का ये न्यू मीन आ गया। अब आप एक चीज ऑब्जर्व कर रहे हैं क्या, कि जो इफेक्ट डेटा पे डाला है, जो इफेक्ट डेटा पे डाला है, जो इफेक्ट डेटा पे डाला है, सेम वही इफेक्ट मीन पे भी पड़ा है। तो इसका मतलब यह है कि डेटा को जितना आप रिड्यूस कर दोगे, आपका मीन भी एक्चुअल मीन से उतना रिड्यूस होकर के आएगा। मेरी बात से आप एग्री करते हैं? तो डेटा को फिर मुझे तो पूरी छूट मिल गई है रिड्यूस करने के, क्योंकि मैं डेटा को पहले रिड्यूस कर देता हूं और मैं समझता हूं इस चीज को कि मेरा मीन वो वाला नहीं है जो कि एक्चुअल डेटा का है, मेरा मीन भी इतना रिड्यूस है, तो वापस में मैं उसमें मीन में उतना सम कर दूंगा तो मैं क्या ओरिजिनल मीन पे नहीं पहुंच पाऊंगा। एक एग्जांपल लेता हूं, फिफ्टी ऑब्जर्वेशन का एवरेज वेट एटी किलोग्राम है, अस्सी किलोग्राम है, या फिर इसको भी छोड़िए, एक नया एग्जांपल लेते हैं। ट्वेंटी परसेंट का एक ग्रुप है जिनका अपना एक एवरेज एज है, आपको नहीं पता एवरेज एज क्या है, ये आप बताओगे मुझे। मैंने सब में से five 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 subtract कर दिया डेटा में। अब जो मेरे पास में न्यू डेटा आया है, उस न्यू डेटा का जो मेरे पास में न्यू डेटा का जो एज है सिक्सटी है, ओरिजिनल डेटा में पाँच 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 सब्ट्रैक्ट करा तो न्यू डेटा मुझे मिला। न्यू डेटा का एवरेज बता रहा हूं मैं आपको सिक्सटी है, तो फिर मेरे पास जो ओरिजिनल डेटा था उसका फिर मीन क्या होता, तो आपको मालूम है पाँच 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 सब्ट्रैक्ट करा तो जो मेरा न्यू डेटा का जो मीन आएगा वो ओरिजिनल डेटा से पांच सब्ट्रैक्ट होकर के आएगा। अगर सिक्सटी है तो फिर ओरिजिनल डेटा का मीन क्या होगा, सिक्सटी फाइव होगा। क्लियर है बच्चे? अभी आप फिर से एक बार मैनेज कर लो बेटा, मैं जो है रिकॉर्डेड वीडियो अपलोड करूंगा जिसकी एच डी के अंदर ही आपको मिलेगा, कंटेंट के अंदर, लाइव क्लासेस में मत देखिएगा, कंटेंट में देखिएगा, ठीक है। इसलिए मैं क्लासेस को पैरेलल रिकॉर्ड करके चलता हूँ। कई बार एक साथ दो तीन जगह क्लास होती हैं, एक एप्लीकेशन पे ब्लर हो जाता है, इस प्रॉब्लम को हम रिजॉल्व कर लेंगे, बट ये वीडियो आपको ऐसे नहीं मिलेगी, आपको एच डी क्वालिटी में बिल्कुल बढ़िया तरीके से मिलेगी। क्लियर है बच्चे, ये बात समझ में आई आपको?
तो अब आप डेटा को छोटा कर देंगे तो समस्या नहीं है, क्योंकि फिर आपका मीन भी उतना छोटा आया है, ये बात आपको समझने की जरूरत है। उस में उस नए मीन में जोड़ दोगे तो पुराने डेटा का आपका मीन आ जाएगा। अब यही तो शॉर्टकट मेथड है। मैं एक काम कर रहा हूं कि मैं इसमें से कुछ जो है सब्ट्रैक्ट कर देता हूं, जो दिल में आए। जरूरी नहीं कि बीच वाले को सब्ट्रैक्ट करना है, ऐसा किसने कह दिया बीच वाले को सब्ट्रैक्ट करना है? अरे जो भी सब्ट्रैक्ट करोगे मीन उतना छोटा आएगा, वो डाल दोगे मीन उतना बढ़ जाएगा वापस। जरूरी नहीं कि इनमें से बीच वाला, आप इससे बाहर कोई नंबर सोच लो। आपके मन में आ रहा है कि यार मैं तीन सोच रहा हूं, तीन तो है ही नहीं इसमें, आप करो तीन, मीन आपका शॉर्ट हो जाएगा, फिर तीन ऐड कर देना, आपका ओरिजिनल डेटा का मीन आ जाएगा। तो ऐसा नहीं है बीच वाला इधर वाला, ये रट्टा मरवाने का पता नहीं, नए नए रट्टा मारते हुए आते हैं, रट्टा मरवाते हुए चलते हैं और फिर हम पकड़ के बैठ जाते हैं बीच वाला। आप मिडल टर्म लेना है, मिडल टर्म ले लो, कोई दिक्कत नहीं। मैं तो कहता हूं कि भैया छोटा नंबर लेने की कोशिश करो ताकि ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें पॉजिटिव आए, ऐड करने में प्रॉब्लम ना हो। पर आप कुछ भी कर, करिए, से दिक्कत नहीं है। चलिए नाइन ले लेते हैं आपके कहने पे। तो अब आप जो है डेटा को आप क्या करोगे, छोटा करोगे। छोटा करोगे तो किस कॉलम में लिखा जाएगा, यहाँ पे कॉलम में लिखा जाएगा डी कॉलम में। ये डी कॉलम कैसे आएगा, एक्स में से जो आपने अज्यूम्ड करा ना उसको हम ए बोलते हैं। जो आपने अज्यूम्ड है, ये जरूरी नहीं कि इसमें से कुछ भी ले सकते थे, कुछ भी सोच सकते थे, तो ए है। तो ए मीन्स यहां पर क्या है हमारे पास में, नाइन है। क्लियर है बच्चे? तो इसमें से नाइन माइनस करेंगे क्या आएगा, थ्री, नाइन माइनस करेंगे माइनस वन, नाइन माइनस करेंगे इसमें से आपके पास में एट, नाइन माइनस करेंगे इसमें से हमारे पास में फोर, और नाइन माइनस करेंगे सिक्स, नाइन माइनस करेंगे जीरो, नौ, और नाइन इसमें से माइनस कर देंगे दो, और नाइन माइनस करेंगे माइनस थ्री, और नाइन इसमें से माइनस कर देंगे माइनस एट। क्लियर है बच्चे? डी आ गया। अब आपने, अब आपको मीन डेटा को छोटा कराना, तो जो छोटा कराना आपने, तो इसमें छोटे वाले का मीन निकालना है आपको, शॉर्ट डेटा का मीन निकालना है आपको। तो जब शॉर्ट डेटा का मीन निकालना है आपको, तो शॉर्ट डेटा का तो सम करोगे आप, एक्स का सम क्यों करोगे? तो यहां पर होगा समेशन डी। अब कुछ चीजें माइनस में भी कुछ प्लस में भी, तो पहले प्लस वाला पकड़ लो, तीन और यह आठ आपके पास में ग्यारह, ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह और छह इक्कीस, इक्कीस और नौ तीस, तीस और दो बत्तीस। अब माइनस वाले पकड़ लो, एक और तीन चार, चार और आठ बारह, तो बत्तीस में से बारह गया बीस। क्लियर है बच्चे? अब आप अपना मीन जब निकालोगे तो आपके पास में बीस आया और आपका दस ऑब्जर्वेशन है, डेटा को छोटा करा, छोट शॉर्ट डेटा का मीन निकाल रहे हो, तो आपके पास में कितना आया, दो आया मीन। लेकिन आप समझिए शॉर्ट डेटा का मीन शॉर्ट होकर के आएगा कितना, जितना कि आपने डेटा को शॉर्ट करा उतना ही। तो मेरा जो ये मीन है एक्चुअल डेटा का मीन नहीं है, ये शॉर्ट डेटा का मीन है। पर मेरे से सवाल तो एक्चुअल डेटा का मीन पूछा गया था, तो मुझे मालूम है जब मैंने नाइन नाइन शॉर्ट कर दिया तो मेरा मीन भी नाइन शॉर्ट है, तो मैं वापस इसमें क्या करूंगा, नाइन इसमें ऐड करूंगा, तो मेरा ओरिजिनल डेटा का मीन कितना आएगा, इलेवन आएगा। समझ में आया? तो बेसिकली इसका फॉर्मूला क्या बन गया, X bar equals to X bar equals to ए पहले तो आपने क्या करा, समेशन डी करा क्योंकि शॉर्ट डेटा का मीन निकालना, डिवाइडेड बाय एन करा, बट ओरिजिनल डेटा का मीन पाने के लिए वापस आपने जो माइनस करा था उसको आपने ऐड करा। समझ में आया बच्चे? ए की वैल्यू आपके पास में नाइन है, समेशन डी की वैल्यू आपके पास में ट्वेंटी है एंड एन की वैल्यू आपके पास में टेन है। तो आपके पास में मीन क्या आएगा, ए आपके पास में आ गया नाइन प्लस समेशन डी क्या आ गया आपके पास में ट्वेंटी और एन कितना आ गया आपके पास में ten, and X bar equals to क्या आ गया आपके पास में नाइन प्लस टू और आपके पास में आ गया इलेवन। तो आपके पास में मीन आपका इलेवन है। क्लियर है, समझ में आया बच्चे? कोई डाउट है तो पूछिए, कोई डाउट है तो पूछो। ठीक है बच्चे, इतना आप रिवाइज कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्लासेस में मैं बात करूंगा स्टेप डेविएशन मेथड की। क्लियर है? तो बच्चे मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लासेस में। क्लासेस की टाइमिंग फिक्स आपकी हो गई है, T T S six P M. मुझे मालूम है कि आज क्लास छः बजे नहीं हुई है, बट अगली क्लास आपकी बिल्कुल आपको छः बजे मिलेगी। Thank you ji, thank you so much. Next class में बच्चे मिलते हैं। हाँ जी, एक चीज़ और आप समझ लीजिए, इस बात को मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि आप सभी स्टूडेंट जो हैं आ, करियर से लेकर के वरी हैं कि यार हमारा bcom जो है वो चल रहा है और साथ साथ में हम अपने जॉब में हम क्या अचीव करें। कुछ का डिसाइड हो चुका है वो कर रहे हैं, बट बहुत सारे बच्चे जिनका डिसाइड नहीं हो गया है। तो इसीलिए आप अपने साथ में, आप जब आप ग्रेजुएट होंगे फिर आप एक जॉब के लिए प्लान करेंगे, फिर आपके पास में तीन साल, दो साल, चार साल का समय आपके पास में नहीं रहता है कि आप बैठ करके उसकी फिर स्टडी करें, क्योंकि आपके पास में ऑलरेडी अर्न करने का प्रेशर धीरे धीरे डेवलप हो चुका होता है। ग्रेजुएट जब आप फाइनल होते हैं तब तक आपको नीड हो जाती है कि मुझे किसी जॉब को करना है। तो इसलिए आपको अभी से ही उस चीज़ की प्रिपरेशन करनी होगी। और आप वैसे बहुत लेट है, बच्चे एट्थ क्लास से उसकी टेंथ क्लास, नाइन्थ क्लास से लेके चलते हैं प्रिपरेशन की उनको जो फ्यूचर में करना है। बट अभी भी आप ग्रेजुएट होने का वेट कर रहे हैं तो ये बहुत बड़ा ब्लंडर मिस्टेक है आपका। फिर भी मैं बता देता हूँ कि आप में से कुछ बच्चों का अगर माइंड सेट है कि भैया हमें एमबीए करना है तो आपको कैट की क्लासेस स्टार्ट कर देनी चाहिए थी बहुत पहले ही। तो कैट का बैच मैंने एक लॉन्च करा है, बिल्कुल इकोनॉमिकल बैच है, आपके पास में ये कोर्स ऑलरेडी पेड है, तो वो जो हज़ार रुपये का आसपास का बैचेस है वो लमसम फाइव हंड्रेड रुपीज़ का कॉम्बो बैच मिल जाएगा। कॉम्बो का मतलब उसमें आपके पास में आप मैथ्स भी कवर होगा आपके पास में, लॉजिकल रीजनिंग भी कवर होगा, डाटा इंटरप्रिटेशन भी कवर हो जाएगा। इंग्लिश को छोड़ के बाकी तीनों चीज़ें उसमें कवर हो जाएंगी ओनली फाइव हंड्रेड रुपीज़ में, क्योंकि दो अलग अलग सब्जेक्ट थे, थाउजेंड रुपीज़ फीस था, अब उसमें सीधा उसको फिफ्टी परसेंट कर दिया। सबके लिए नहीं है ये, सिर्फ उनके लिए जो ऑलरेडी स्टूडेंट एग्जिस्टिंग है bcom के अंदर हमारे पेड कोर्सेज में। पहली चीज़ ये। दूसरी बात, आपके मन में कुछ ये भी होगा कि यार मैं एमबीए के लिए जाऊँ या फिर मैं गवर्नमेंट जॉब की तरफ जाऊँ। गवर्नमेंट जॉब में क्या क्या होता है, ऑडिटर ऑफिसर होता है जो कि चार्टर्ड अकाउंटेंट से ऊपर होता है, चार्टर्ड अकाउंटेंट के अकाउंट्स को चेक करता है, उनका ऑफिसर होता है। चार्टर्ड अकाउंटेंट तो प्राइवेट फॉर्म में काम करती है, बट ऑडिट जब करने के लिए ऑफिसर आता है तो फिर थर्रा जाते हैं ये भी, तो ऑडिटर ऑफिसर की पोस्ट हो गई। एमईए फॉरेन कंट्री में जाना है आपको, यूके में जाना है, बट गवर्नमेंट के तरफ से आपको एज अ रिप्रेजेंटेटिव जाना है, एमईए के अंदर पोस्ट होगी। अकाउंटेंट की पोस्ट होगी, सेक्शन ऑफिसर गजिस्टेड ऑफिसर की पोस्ट होगी, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की पोस्ट होगी, इंटेलिजेंस ब्यूरो के अंदर आईबी के अंदर सब इंस्पेक्टर की पोस्ट होगी आपकी, एनआईए के अंदर आपकी पोस्ट होगी, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के अंदर आपकी पोस्ट होगी। क्लियर है? एक आपको टिकट चेकर की पोस्ट होगी, स्टेशन मास्टर की पोस्ट होगी। ऐसे वेरियस पोस्ट के लिए आप, आप चाहते हैं कि यार बड़ा इंटरेस्टिंग पोस्ट है, एज अकाउंटेंट ही बनेंगे तो अस्सी हज़ार रुपये पाएंगे एज अकाउंटेंट गवर्नमेंट जॉब के अंदर। तो उसके लिए क्या है, उसके लिए भी एक बैच है हमारे पास में, एसएससी का बैच है। अब कुछ बच्चे के मन में है कि जी हम बैंक करेंगे, तो बैंक के लिए आपके पास में अगर आप कैट प्लस एसएससी का बैच लेके चलते हैं तो बैंक का आपको अलग से प्रिपरेशन करने की नीड नहीं है, क्योंकि यही आपका जो है बैंक का पूरा प्रिपरेशन करवा देता है। तो आप बैंकिंग के लिए, अदर गवर्नमेंट जॉब के लिए और आप साथ साथ में एक कैट एमबीए प्राइवेट सेक्टर के लिए भी आप पूरी तरीके से प्रिपेयर हो जाते हैं। तो ये बैचेस है, साथ साथ आपके पास में डिस्क्रिप्शन पे आपके नंबर मिलते ही हैं और आप जिससे भी कॉन्टेक्ट में हैं आप जब आप कोर्स लेते टाइम पे, वो भी आपको इसके बारे में अच्छे से गाइड कर देंगे। तो आप इस चीज़ के लिए जा सकते हैं। और मैं बता रहा हूँ आपको इसमें एक साल लगेगा ही लगेगा प्रिपेयर करने में, और आप अभी से करेंगे वो बहुत बेटर है। ज़्यादा आपको हार्डवर्क नहीं करना, डेली आपको उसके लिए अपना दो घंटा टाइम टेबल में अलग से निकाल के रख लो, अपने करियर के लिए करना पड़ेगा, नहीं तो बच्चे आपका जो है टाइम काफ़ी ज़्यादा वेस्ट हो जाएगा, क्योंकि एज लिमिट होती है चीज़ों को करने में। आप छब्बीस साल के बाद बहुत सारे गवर्नमेंट जॉब आप दे नहीं सकते हो, सत्ताईस साल के बाद आप ऑलरेडी रेस से बाहर हो जाओगे, चाहे आपको नॉलेज आ गई बड़ा पेपर में आप, आप एलिजिबल नहीं है बैठने के लिए, इसलिए आपको अभी से ही प्लान करना पड़ेगा। Thank you ji, thank you so much.